इसमें लाहमान ये रहें, दिस सामना, and today we will discuss about crisis in बलोचेस्थान, आज का topic मैं बहुत detail से आपका साथ discuss करूंगी, from annexation to insurgency, ठीक है, so start करते हैं without wasting a second, crisis in बलोचेस्थान, from annexation to insurgency, किस तरह बलोचेस्थान में annexation होती है, और किस तरह महाँ पर insurgency होती है, और किस तरह महाँ प now, बलोचेस्थान, पाकिस्थान's largest province by area, ठीक है, अगर हम area की हिसाब से देखें, तो बलोचेस्थान पाकिस्थान का सबसे बड़ा सुबा है, ठीक है, 40% of Pakistan gas production and contains significant natural resources, ठीक है, पाकिस्थान की 40% जो gas production, बतलब जो sweet gas आप लोग अपने घरों में use करते हो, 40% आप लोचेस्थान से ले रहे हो, ठीक है, इसके लावा वहाँ पर natural resources है, बहुत से significant किसम के last video मैंने आपनों को लड़ी बताया था, gold, copper, etc, ठीक है, but it remains the country's poorest, ठीक है, लेकिन इसके बावाजूद मतलब वहाँ से हम लोग बहुत फाइदा ले रहे हैं, लेकिन अगर हम ल पाकस्तान, काफी अरसे से ये problems जों से ये बलोचेस्थान में चले आ रहे हैं, बलोचेस्थान crisis है क्या, पहले इसको understand करते हैं, बलोचेस्थान crisis is a situation where the people who live in बलोचेस्थान are unhappy and how their region is being treated by the government of the countries they live in, ठीक है, बलोचेस्थान basically crisis, ये एक ऐसा problem है, ऐसा situation है, जहां पर जोग रह रहे हैं, बलोचेस्थान में वो unhappy हैं, क्यों? क्योंकि उनको उस तरह से treat नहीं किया जा रहा गौर्मन्ट से, जिस तरह बाकी के provinces में किया जा रहा है, बलोचेस्थान के लोगों के लिए, पंजाब, बलोचेस्थान के लोगों के लिए, सिंद, ऐसे provinces हैं, जैसे हमारे मिन्स के वहाँ पे देखो अगर हम लोग देखें फरस को मैं पंजाब में हूँ तो मतलब यहाँ पर इतनी ज्यादा इतनी मज़े मज़े की फसलेटीज नहीं जैसे के बाहर की मुल्क में होती हैं ठीक है लिकिन देखो हमें यहाँ पे बेसिक नीड्स सिर्फ मिल रहे हैं तो अच्छा उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं जी हिस्टोरिकल बैक्राउंट की यह स्टोरी कहां से स्टार्ट होती है बहुत देहान से आप तें आज का लेक्चर सुनना है आज की लेक्चर में भी आपकी बेस बनेगी और मैं आपको एक्मेंड लिकरूँ कि इस से पहले जो जो हमारे रूलर्स हैं जो हमारे ऐफिशल्स हैं गौर्मन्ट ऑफिशल्स हैं ठीक है उनका क्या रोल रहा है बलोचिसान क्राइस में किसी ने कुछ किया भी है कि नहीं ठीक है अच्छा दिह जो मसलह ना ये आजकल से स्टार्ट नहीं हुआ या दो दीन साल से स्टार्ट नहीं हुआ, यह जब बिटिश इंपायर था ठीक है, तब से ही यह प्रॉब्लम दून से है, वो स्टार्ट रहा, ठीक है, डिफरंट ट्रीटीज होती रहीं, एरान में, पलोटिस्तान के साथ, ठीक है, बिटिश इंपायर के साथ, इन्डियर्स पर इसको पाकिस्तान के साथ लहा करने के वारे में सोचा किए, तो डिफरंट ट्रीडीज, डिफरंट अनेक्सेशन पर यह चीज़ बेस करती है, ठीक है, हम लोग इतने स्टार्ट से नहीं बढ़ेंगे, हम लोग सरफ तब बढ़ेंगे, नाइटिन फोटी सेमन के बात के ठीक है, अच्छा, नाइटिन फोटी सेमन से नाइटिन फोटी एट की मैं बात करूँ, आफ्टर दी पार्टिशन ऑफ ब्रिटिश इंडिया, नाइटिन फोटी सेमन, ब्लोचिस्तान स्टेटस बिकम आ पॉइंट ओफ कंटेंशन ब्लोच लीडर्स रिजिस्ट एसेशन त नाइटिन फिफ्टी सेमन, नाइटिन फिफ्टी तू में, खान उफ कलाथ, दी रूलर ऑफ प्रिंसले स्टेट कलाथ, साइन एन इंस्ट्रूमन्ट ऑफ असेशन, मरजिंग कलाथ इंटू पाकिस्तान, ठीक है, ये एक फोर्स फुल, आप समझो, फोर्स फुल किसम की असे आते थे, कि हम खुद यहां पर अपनी सोवरेंटी काइम करें, ठीक है, चाहिए पाकिस्तान का हिसा ही रही, लेकिन हमारी सोवरेंटी यहां पर होनी चाहिए, ठीक है, तो उसके बाद बहुत एक्रिसिवली उनकों इंप्रिजन कर दिया गया, और उनकी मोमेंट्स को खतम क अप्रिस्टान, लेडिंग तू, रिजिस्टन्स डॉम लोच, मिलिटिस्ट ग्रूप, ठीक है, अब क्या किया गया, और रेड़ी इन लोगों के दिलों में घागम था, ठीक है, उन्होंने मोमेंट्स स्टार्ट की है, ठीक है, अब पाकिस्तानी गौर्मेंट्ट ने क्या क या बजाएगे कि बैठ की कुछ मसलों का हल कर लेते, ठीक है, आपने कलात को पाकिस्तान के साथ जोड़ कर, ठीक है, पाकिस्तान के साथ असेशन उसके करके कौन सा मारका मार लिए, क्या किया आप लोगों के लिए, ठीक है, आप दिरम्यान का कोई हल निकाल सकते थे, आप पाकिस्तान अभी नया नया बने, ठीक है, अगर पाकिस्तान के अंदर इस तरह की मोमेंट्स स्टार्ट हो जाएंगी, तो प्रॉब्लम्स कभी भी खतम नियोंगे, वो ही काम हुआ, कि उस वकत कि जो रूलर्स थे, उन्होंने अपना पॉजिटिव रोल प्ले नहीं गया, बलकि नोने पाकिस्तानी आर्मी को भेज दिया, बलोच इस तान ठीक है, कि वो किसके अगैंस्ट लड़ें जी, बलोच नैशनलिस्ट ग्रॉप्स के अगैंस्ट वो आपर काम करें, ठीक है, कि क्या वो बलोच नैशनलिस्ट ग्रॉप्स जो भी थे इस वकत, क्या वो हमारे कुछ नहीं लगते थे क्या वो हमारे पाकिसानी भाई नहीं थे वो थे लेकिन उनको समझा नहीं गया ठेक है तो यह एक गलत अप्रोच थी as such अगर मैं अपना opinion दू तो okay next 1960 के एकर मैं बात करूँ 1963 में स्वीगेस फील्ड इस डिस्कवर इन ब्लोचिसान लिडिंग टू इंक्रीज रिसोर्स एक्सवरिटेशन और एकॉनमिक ग्रेविनेस अमंग ब्लोचिसान पीपल 1963 में वहां पर स्वीगेस फील्ड जो उन से डिसकवर हुई ठीक है और आईस्थाईस ताईस्थाईस तब स्वीगेस थीक है पाकस्तान की डिफرن्ट पर असुबों तक पहुंची लिकिन ब्लोचिसान की लोगों को से महरूं कर दिया गया मतलब उनको तो आज भी स्वीग गैस उनके घरों में अवेलिबल नहीं है जबके निकल वहां सरी है तो यह बहुत बड़ा एक कोश्चन मार्ग था वहां के लोग के जिना में उनके घम को मजीद इस चीज ने क्या हुसे कहते हैं तरो ताजा कर दिया मतलब उनको ऐसा लगा कि शायद हम पाकिस्तान का हिसा ही नहीं है कि आप हमारे रिसॉर्सिज हमें देने की वजाए पहले आप किसी और प्रवर्विंस को दे रहे हो ठीक है तो इस ने क्या किया कि उनके घम को ज्यादा कर दिया देन 1963-1969 में फर्स्ट ब्लोच इंसर्जेंसी टेक्स ब्लेस विच स्प्रेडिक क्लैशिस ब्लोच इंसर्जेंस अंड पाकिस्तानी स्क्यूर्टी फॉर्स अब क्या हुए जी पहली अप्राइजिंग हुई है 1960-1969 के टेन्योर में किस में जी पाकिस्तान मिलिटरी में और इसके लावा जो ब्लोच मिलिटेंट्स हैं उन में ठीक है अच्छा और उसके बाद जैनी बात है जब आपने खुद एक तरह से उनको फोर्स किये कि वही आप लोग इस तरफ आओ अच्छा फिर हम बात करेंग 1970 के 1971 में एरान इन पाकिस्तान साइन दी एलजरीस एग्रिमेंट सेटिंग दी बाद इस्पूट अवर ब्लोच सान साउथ एस्टन रेजिन ठीक है जो भी अफगानिसान और ब्लोच सान का जो इश्यू था बादर पर ठीक है उस पर एक एग्रिमेंट साइन अध हुआ 1971 में 1973-1977 में सेकंड ब्लोच इंसटेंसी इरॉप्ट्स मार्क्ट बाद कॉन्फिलिक्ट एंड डिमांड्स एग्रेटर अटॉनमी अगैन एक अप्राइसिंग हुई है सेकंड अप्राइसिंग हुई है रवोड किसी इसकी डिमांड करें अटॉनमी की कि हमें हमारी रीजन पर हम अटॉनमी दे दें हमारी रीजन दे दें आप लोग ऐसा कर लेते हैं आप लोग कहते कि यहां पर पाकिस्तानी हकूमत आपको हर बेसिक राइड देगी खीके उनको पार्लिमेंट में थोड़े से सीचे जाए दे थे तो सेकंड अप्राइसिंग देन 2000 में क्या हो बाजी अरली 2000 थर्ड ब्लोच इंसरेंजी बिगन अच्छा ये जो इंसरेंसे हो रही हैं इनमें बहुत नुकसान होता रहा है पाकिस्तान की आर्मी की बंदे भी शहीद होते रहे हैं ठीके और इसके लावा जो मिलिटेंट्स ग्रॉप्स हैं ठीके वो भी इसमें इनकी देट्स होती रही है ठीके अब हैं कौन लड़कोन रही हैं मुस्लमान मुसलमान अपस में लड़ रहे हैं अच्छा थर्ड इंसिजन्सी होगी है स्टार्ट इंक्रीज इन मिलिटन अक्टिविटिज एन वार्लेंस इंड ब्लोचिसान मिलिटन अक्टिविटिज मजीद भड़ गई ब्लोचिसान के हलात मजीद खराब हो गए ठीक है जब थर्ड अप्राइजिंग हुई है तो 2006 में किलिंग ओफ प्रॉमिनेंट ब्लोच लीडर नवाप अक्बर भुक दी ये परवेश मशरफ के दोरक में बात कर रहे हैं उनको कतल कर दिया जाते हैं ठीक है उनको पहले जेल में भी रखा जाते हैं पिर उनकी उनके जो मयत है ठीक है उनके संदुक को ताले लगवाए जाते हैं सीरियसली उन्होंने क्या उटके बाहर आजाना था अपना रियक्शन किस तरह का दे रहे हो मिलिटेंस गुरूपस को अप्रोच बिलिटेंस गुरूपस को वेडियस ट्वेल्टमेंट प्रोजेक्ट्स इन ब्लोचिस्तान एंड अड्रेसिंग एकॉनोमी ग्रीवनेस एंड इंप्रोविंग इंफ्रस्ट्रॉक्ट्ट्रॉच्चर ठीक है फाइनली 2010 के बाद पाकसानी को लगा कि हमें जरा अच्छे तरीके से उनके साथ भी हेव करने डिफर्न प्रोजेक्ट्स का नोने निवादा किया वो भी हम प्रोजेक्ट्स इन्शाला मैं लिस्क्स करूँए एक वीडियो में कि कितने प्रोजेक्ट्स वो कंप्लीट हुए हैं और कितने वैसे के वैसे पड़े हुए हैं तेन 2013-2018 की बात करूँगी ब्लोच नेशनलिस्ट लीडर्स प्राटिस्पेट इन पॉलिटिकल परसेसेस कंटेस्टिंग एलेक्शन्स एंड सीगिंग पाउफुल मींस रुड्रेस्ट देर डिमांड्स थीक है उनको मतलब कि प्राटिक्स में जिसना उनको हक दिया कि वैसे इनको नहीं दिया ठीक है तो इनको अभी भी लगते हैं कि हमें साइड लाइन रखा गया है चलें आंगे देखते हैं फिर हम बात करते हैं जिए 2020 से अभी तक 2022 2023 अभी तक हम मैं बात करूं तो ब्रोचिसन क्राइस स्टिल अन्रिजॉल्वड है ठीक है और बहुत से वहां पर वायूलेंस हो रही है हियूमन राइट्स एब्यूजिस हो रही है और इवन कि मैं आपको यहां पर यह भी क्लियर करती रहूं कि अगर आप समझते हैं कि बहुत से जगां पर हाँ की बात करूं ठीक है तो एक बहुत फेंबस डॉक्टर थी उनका एक रिप केस भी पाकिसनी आर्मी ने किया ठीक है मैंने जान बुच कर उसको यहां पर नहीं लिखा उनका नाम सब कुछ क्योंकि आई डूंट वोंट तुस प्लॉइट दियर इमज डैटस वाइ लेकिन सब के सब अपने रोल्स सही वे में परफॉर्म नहीं कर रहे हैं गलतियां अगर ब्लोच मिलिटेंस क्रूप में हैं तो गलतियां पाकिसान की आर्मी में भी हैं गलतियां पाकिसान की गौर्मन्ट में भी हैं ठीक है लेकिन इस यह वाइलेंस सपरेट करना पाकिसान में अब ब Specially, बहुत negative perform कर रहे है। मजएद ताकतवर से ताकतवर होता जा रहे है। और पाकससान जगा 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 ब्लास कर रहे है। That is unacceptable। आंगे चलते हैं. तो यह timeline ती है मैं आप लोंके साद़ डिसकसी की। चैनिस प्रोजेक्ट्स और पाकसानी आर्मी के गैंस्ट जो ब्लोच मिलिटेंट्स ग्रुप्स ने अटाक्स किये हैं वो मैं आपके साथ डिसकस करूंगी 30 अगस्ट 2018 में अटाक हुआ सुसाइट अटाक हुआ बाइ दिस सन अफ बलोच लीडर बलोच लीडर की बेटे ने अटाक किया ठीक है और इसमें क्या हुए चाइनिस इंजिनियर्स जोन से थे वो मतलब के जखमी हुए ठीक है और ये भी बलोचिस्तान में ये भी एक जगा ह बलोच लीडर की ठीक है वहां पर ये हुआ ठीक है उसके बाद 13 माए 2019 में ठीक है बलास्ट होता है नियरा पुलिस वैन मिनी मारकिट अरिया कोईटा में पाकिस्तान में ठीक है फिर उसके बाद 16 नॉमबर 2019 में रोड साइड बॉम किल्ड थ्री पार्लिमेंटर ट्रॉप्स कलाच कोईटा पाकिस्तान में ये अटाक हुआ ठीक है उसके बाद 19 जुलाइ 2020 में यूनी डिफाइंट सॉरी अन अइडन्टिफाइड मिलिटेट्स अटाक दी ओल एंड गैस डिवल्पमेंट कंपनी लिमिटेड गैस फिल्ड एन अटाक स्क्यूर्टी पोस्ट अराउंड इस आस सुसाइड बॉमिंग इटाग इन कराची इससे क्या हुआ कि तीन चाइड टीचर्स थे चाइनिस वो उनकी देथ हो गये अच्छा अब थोड़ा से में आप लोगो ना ये शेरी ब्लोच के बारे में बताना चाहूंगी शेरी ब्लोच ये बैसकली फीमेल थी और दो कराची में इसने सुसाइड बॉम्बिंग की और इसके पीछे डिटेल से देखा किया तो पर चला कि भी ये ले था फीमेल के थ्रू भी जो बी ये ले वो अटैक करना शुरू हो गए हैं अब आगे चलते हम लेट सिसक्स बार्ट कॉजिस ओफ ब्लोच इस्थान इशू तो लेटियर नेचरल गैस ऐंडेमी सोर्स विकम अर्सूर्स फाॉरप वर पाकिस्तान बिल्य은ज औफ रफ्रू पा फायदा उठा रहे है पाकिस्थान की नेचर्ल रिसैस से तो उन बिलियंज मेंसे क्या मिलियन्जर का फायधा भी ब्लोच को नहीं अए सकता तो Political Marginalization ब्लोचसान's political representation at the national level and regional level in Pakistan has often been limited. ब्लोच leaders have expressed concerns about their region's lack of political influence and decision making power. पाकिसान के ब्लोचसान के वो political representatives जो के already politics में हैं, ठीक है उनको ऐसा लगता है कभई उनको पाकिसान के जो political affairs है, ठीक है, उनको उस तरह की representation नहीं दी जारी जैसे ही दूसरे members को दी जारी है दूसरे provinces के members को तो उनको ऐसा लग रहा है कि शायद उनको ना side line पर रखा जा रहा है, ठीक है, उनको decision making में as such उस तरह interference नहीं दी जारी है, तो ये चीज़ भी एक cause बनी इस तरह की uprising की, foreign interference की बात करूं, ठीक है, बहुत से लोग कहते हैं कि foreign interference नहीं है, लेकिन foreign interference है, ठीक है, देखो, जहां पर आपके दुश्मनों को नज़र आएगा कि भई, आग थोड़ी से लगी हुई है, वो उस आपको मजीद बढ़ाएंगे ताके आपको full-fledged नुकसान हो, यही काम कर रहा है इंडिया, यही काम कर रहा है यूबस से, वो वहां के लोगों को use कर रहा है पाकिस्दान की against, ठीक है, there have been allegations of foreign involvement in the blotistan issue, with neighboring country suspected for providing support to blotish nationalist groups or using the conflict to future to further their own interest, मतलब वो in militant groups को use करते हुए, अपना खुद का interest जोंसा वो attain कर रहे हैं, specially BLA को foreign aid मिलती है और वो strong सो strong होता जा रहे है, ठीक है, definitely जो उनको पते कि बई, इन लोगों में महरूमी है इन लोगों की महरूमी को पूरा करो और इन से अपना फाइदा निकालो, और वो लोग यही कर रहे हैं, और सबसे जदा नुकसान पहुँच रहे हैं हमारी economy को, आप एक मुल्क को economically slow down कर दो, automatically वो collapse होने के करीब तरीन आ जागा, और यही हाल इसने पाकिस्तान का हुआ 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 है, और अगर मैं कहूँ, तो हमने खुद ही शेयर दी है foreign invaders को, कि foreign जो states हैं वो interfere करें हमारी personal issues में, okay, human right abuses की मैं बात करूँ तो, allegations of human right abuses including enforced disappearance, अच्छा, enforced disappearance के बार में मैं आपको बताना चाहूँगी, कि इस टाइम वहां पर हजारों कितदाद में, sorry, हजारों कितदाद में बलोची हैं जो गाइब हैं, disappear हैं, मतलब कि उनकी families को कुछ नहीं बता कि भाई, वो है का, और ये खुली-खुली पाकिस्तान के constitution की negliction है, मतलब कि अगर किसी बंदे ने कुछ किया होता है, उस पे मुकदमा चलता है, उसके बाद सारी के सारी processing होती है, उसके बाद उसको जेर में बज़ा जाता है, ठीक है, बट यहां पता ही निजलता कि भाई, वो लोग गए का, उनकी families रो रही हैं, तड़प रही हैं, कि भाई हम कहां जाएं, किस तरह कहां, किस से पुछें, कि हमारे अपने प्यारे कहां पर हैं, ठीक है, तो, enforced dis appearances वहां पर हैं, ठीक है, extra traditional killings हैं, torture हैं, वहां पर, और इसके लावा, fueled anger है, ठीक है, लोगों के दिलों में गुसा दूंसे हैं, वो मतलब कि, लावे की तरह बाहर निकल रहा है, मतलब इतनी वर्स कंडिशन हो गया, and this is seriously threatening, और इस पे हमें फिकर करनी जाही है, that's why मैं आप सबसे एक simple सी request करती हूँ, कि simple simple सी post बनाएं, और बलोचिस्तान पर ठीक है, और चोड़ोटे प्यारे प्यारे share लिखें, चोड़ोटी प्यारे प्यारे बातें लिखें, उनके बारे में, share करें, ताकि हमारी comment को लगे, we should have to do something for blotistán, ठीक है, अच्छा, क्योंकि हम सब को कुछ face करना पड़ेगा, society bombings, जगा जगा blast, already हम face करें, ये चीज़ मज़ीद भढ़ जाएगी, ठीक है, अच्छा, एक वज़ा ये भी है कि blotistán में insurgent groups की presence है, ठीक है, ये 5 groups आपनों के सामने लिखें, इनको आपने याद रखने हैं, सबसे पहले, blotistán liberation army, bla, ठीक है, सबसे अधा powerful, blotistán liberation front, blf, blotistán publican army, bra, blotistán liberation tigers, blt, blotistán lb, ठीक है, तो देखो, वहाँ पर कोई एक group नहीं है, बैलकि different different groups है, छोटे होटे, कबीले भी बने हुए हैं, ठीक है, तो अजीब सा वहाँ पर, इस टाइम, सारा का सारा सीन है, तो if you have any question, do write your questions, in comment section below, and hit the like and subscribe, बढ़ने हैं यहाँ यहाँ येट, मिरते हैं जी नेक्स्ट होट इशू के साथ, until then, मुझे अपनी दौमें आदर किका, stay tuned, एंड लाहाफिज,